हेलो फ्रेंट कैसे हैं आप सब लोग आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे तो आज आपके साथ शेयर करने चारी मोंग डाल बन एकदम टेश्टी और हेल्दी है फटाफट बन जाता है तो चलिए इसकी मेकिंग देख लेते हैं तो उसके लिए मैंने एक कप मोंग डाल ल तो यहां चार से पांच घंटे हो गए थे मोंग डाल हमारी अच्छे से प्रॉपर्ली सोख हो गई थी तो बस एक स्टेनर ले लिजेगा जो भी एक्सेस वाटर है वो निकाल दीजेगा तो फटा फट मैंने सारा का सारा वाटर निकाल दिया इसके बाद एक ग्राइंडर ज भी जुट है बच्यों के लिए बना रहे तो इसकिप कर दीजेगा साथ ही थोड़ा सा पानी डाल दिया तो आशिचे साथा प्राइंस बना लिया था एकदम हमें फाइन पेश्ट इस चाहिए एकदम लूम्स नहीं चाहिए वह नहीं होने चाहिए मॉंग दाल के वना वो न मैंने अङों दाला, इसके बाद मैं बいसाला साथ में लिए सूझा काप्सिकम्टूं दाल की अगया है और इसके बाद deeper इन दे शुर्ण मैंने 2 और पर इन धे चुझे आल है यह कःसंग कि अधिड जब अधिते हैं रहे, था कोमरी जे स्कोन जंड देध, अब यह सारी वेजीच को हमें मुंग डाल के पेश्ट में एड़ कर देना और अच्छे से मिक्स कर लेना है अगर आप बच्छों के लिए बना रहे हैं अब बच्छों को चीज बहुत पसंद आती तो थोड़ा चीज भी जब फिल करेंगे तो बीच सेंटर में रख देंगे तो बस इसके बाद मैंने हाफ टेबल इस्पून इनो डाल दिया था और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना याद रखेंगा एक ही डायरेक्शन में अच्छे से मिक्स कर लिए वह ना जो एयर हमारी बनी है वह बाहर हो जाएगी यह बन हम बना रहे हैं तड़का पैन में तो ब पैश्ट और अगें इसे कवर करके तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से कोख होने देंगे तीन से चार मिनट हो गया है और यह देखिए नीचे से एक दम क्रिस्पी सा कलर गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है तो इसको पहले साइड ज़के हाथों से इसके चुटा लेंगे तो यह देखिए ज़के हाथों से आपको और बस किसी भी स्पून की हैल्प से आप से पलट देंगे और दूसरे साइड से भी इसे क्रिस्पी होने पका लेंगे तो यह देखिए एक साइड से कितना गोल्डन ब्राउन कलर आ रहा है एकदम यम्मी लग रहा है देख के ही बन ऐसे ही रेडी कर लेंगे तो ये देखे हमारे तेश्टी हो गए मुंगदाल के बन तो इसे मैंने टोमेटो केचप के साथ सर्व किया हुआ